ऐसे नामे प्रीत मुरारी, मोहे लागती ताला बेली, बछरे बिन गाय अकेली। पानिया बिन मीन तलफै, ऐसे राम नामा बिन बापुरो नामा। जैसे गाय का बाछा छूटला, थन चोखता माखन घूटला। Namdev नारायण पाया, गुरु भेटत अलख लखाया। जैसे बिखै हेत पर नारी, ऐसे नामे प्रीत मुरारी। जैसे तापते निर्मल घामा, तैसे राम नामा बिन बापुरो नामा। Sant Namdev जी प्रभु प्रेम की प्रबलता और अपनी बेचारगी को प्रकट करते हुए कहते हैं कि मेरे अंदर प्रभु का प्रेम इतना प्रबल हो गया है और प्रभु के बिना मैं ऐसे तड़पता हूं जैसे बछड़े से बिछड़ी गाय बछड़े के लिए, पानी से बिछड़ी मछली पानी के लिए तड़पती है। प्रभु के मिलाप से मुझे वही आनंद प्राप्त होता है जो बछड़े को गाय का मक्खन जैसा दूध पीकर होता है। गुरु की कृपा से मेरा अलख अगम प्रभु से मिलाप हो गया है। आप कहते हैं कि जैसे पराई स्त्री से प्रेम हो जाने पर कामी पुरुष का ध्यान पल भर के लिए भी उससे दूर नहीं होता, इसी तरह मैं भी पल भर के लिए भी प्रभु का ध्यान नहीं छोड़ सकता। जैसे बिना बादल के आकाश के नीचे कड़कती धूप की गर्मी से मनुष्य व्यथित हो जाता है, वैसे ही Namdev भी प्रभु के वियोग में उससे मिलाप के लिए तड़प रहा है। असमन लाव राम रसना, असमन लाव राम रसना, तेरो बहुरी न होए जरा मरना। जैसे मृगा नाद लव लावै, बान लगे वही ध्यान लगावै। जैसे कीट भृंग मन दीन, आप सरीखे वाको कीन। Namdev भनै दासन दास, अब न तजो हरिचरण निवास। नामदेव जी प्रेम भक्ति पर बल देते हुए कहते हैं, ऐ मेरी जीवा, तू प्रभु प्रेम का रूप बन जा। तू इस तरह से प्रभु के नाम का सिमरन कर कि तू सदा के लिए जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाए। आप दो सुंदर उपमाओं द्वारा सच्चे प्रेम का भाव दृढ़ करवाते हुए कहते हैं कि राम नाम से ऐसी प्रीति होनी चाहिए जैसी हिरण की नाद से होती है। शिकारी हिरण को पकड़ने के लिए एक विशेष नाद या ढोल बजाते हैं। हिरण उसकी ध्वनि पर मस्त होकर शिकारी की तरफ दौड़ता है। शिकारी अपने बाण से उसे घायल कर देता है, परंतु फिर भी नाद में मस्त हिरण उसकी तरफ दौड़ता जाता है।
आप कहते हैं कि भृंगी की कीट के साथ प्रीति होती है, वह अपने ध्यान द्वारा कीट को अपना ही रूप बना लेती है। प्रभु से मेरी भी ऐसी प्रीति है कि मैं उसके दासों का दास बन गया हूँ। आपका भाव है कि मुझे केवल प्रभु ही नहीं, उससे प्रेम करने वाले उसके भक्त भी प्रिय हैं। मेरा मन प्रभु चरणों में इस तरह लीन हो गया है कि मैं इनके बिना अपने जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकता। आवत जात परयो मैं हारी, कह मन गोविंद गोविंदा, चरण कवल चितवन जिन बिसरै, गोविंद गोविंद गोविंदा। अंतर गर्भ सह्यो दुख भारी, आवत जात परयो मैं हारी। भणत Namdev हरि गुण गाऊं, बहुरी न भवजल नीरो आऊं। Sant Namdev जी उपदेश देते हैं कि हे मेरे मन, तू प्रभु की भक्ति में लग जा और कभी भी प्रभु के चरण कमलों को ना बिसार। तू हमेशा प्रभु के नाम का सिमरन कर और एक पल के लिए भी उसे मत भुला। याद रख कि तू बार बार गर्भ की असह्य पीड़ा में से गुजरा है। आप कहते हैं कि मैं बार बार जन्म लेकर थक गया हूँ। अब मेरी यही प्रार्थना है कि मैं सदैव प्रभु भक्ति में लगा रहूँ ताकि मैं आवागमन के चक्र से सदा के लिए मुक्त हो जाऊँ। नामदेव जी कहते हैं, तुझ बिन क्यों जीऊं रे, तुझ बिन क्यों जीऊं, तू मंझा प्राण आधार, तुझ बिन क्यों जीऊं। सार तुम्हारा नाम है, झूठा सब संसार। मनसा बाचा कर्मना, कल केवल नाव आधार। दुनिया में दो जग घना, दारन दुख अधिक अपार। चरण कंवल की मौज में, मोहे राखो सिरजनहार। मोतो बिच पड़दा किसा, लोभ बडाई काम। कोई एक हरिजन उबरे, जिन सुमरियो निहचल राम। लोग वेद कै संग बहो, सलिल मोह की धार। जननामा स्वामी बीठला, मोहे खेई उतारो पार। हे प्रभु, तू ही बता कि मैं तेरे बिना कैसे जीऊं। तू ही मेरे प्राणों का आधार है। तू ही बता मैं कैसे जीऊं। इस संसार में तेरे नाम के सिवाय सब झूठ ही झूठ है।
इस कलयुग में मन, वचन, कर्म से जिसने नाम को आधार बना लिया, उसके लिए दिखाई देने वाला यह संसार और उसके पदार्थ नश्वर हैं। तेरा नाम ही सार तत्व है। संसार में इतने भयानक दुख हैं कि तेरे बिना यहाँ एक पल भी जीना नरक में रहने के समान लगता है। नामदेव जी प्रार्थना करते हैं कि हे प्रभु, तू दया करके मुझे अपने चरणों की शरण दे दे। हे प्रभु, अपने मन और इसके विकारों की वजह से मेरे और तेरे बीच पर्दा पड़ गया है। तेरा कोई विरला सेवक ही तेरे नाम के सिमरन द्वारा इस पर्दे को बेध सकता है। हे प्रभु, लोग कर्म कांडों की प्रबल धारा में बहे जा रहे हैं, जबकि प्रभु प्राप्ति का सच्चा साधन केवल नाम का सिमरन है। तू ही मेरा स्वामी है, मेरी नाव भवसागर में गोते खा रही है, उसे केवल तू ही भवसागर से पार उतार सकता है। नामदेव जी कहते हैं, हाथ उठाकर वेद ये कहते, है यही नियम, बिन भक्ति ना मिलती मुक्ति। वेद भी इस बात की पुष्टि करते हैं कि भक्ति के बिना मोक्ष का प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होता। दरिया साहिब कहते हैं, भक्ति बिना कहीं ठौर न पावै, कतनो दान पुण्य कथ लावै। रामचरितमानस में लक्ष्मण के प्रश्न का उत्तर देते हुए श्री रामचंद्र जी उपदेश करते हैं, जाते बेग द्रवों में भाई, सो मम भक्ति भगत सुखदाई, सो सुतंत्र अवलंब न आना, ते ही आधीन ज्ञान विज्ञाना, भक्ति तात अनुपम सुख मूला, मिलई जो संत होई अनुकूला। जिस साधन से मैं शीघ्र और अधिक प्रसन्न होता हूँ, वह मेरी भक्ति है। भक्ति स्वतंत्र और सच्चा सुख देने वाला साधन है। यह आत्मनिर्भर है क्योंकि इसे ज्ञान, विज्ञान या किसी अन्य साधन या सहारे की आवश्यकता नहीं रहती, बल्कि अन्य सभी साधन इसके अधीन हैं। यह अनुपम आनंद का स्रोत है, परंतु इसकी प्राप्ति किसी संत महात्मा की शरण द्वारा होती है। नामदेव जी कहते हैं, भक्ति आप मोरे बाबूला, तेरी मुक्ति न मांगू हरि बीठुला। भक्ति न आपै तो तन आड़ो, कोटि करै तो भक्ति न छाड़ो। अनेक जन्म भरमतो फिरियो, तेरो नाम ले ले उधरियो। Namdev कहें तू जीवन मोरा, तू सायर मैं मंछा तोरा।
हे बाबुल, मुझे मुक्ति नहीं, प्रेमा भक्ति चाहिए। अगर आपका प्रेम न मिला तो इस शरीर का क्या फ़ायदा? हे प्रभु, कोई मुझे करोड़ों प्रलोभन दे तो भी मैं आपकी भक्ति नहीं छोड़ूँगा। मैं अनेक जन्मों से चौरासी के चक्र में भटकता फिर रहा हूँ। आपकी भक्ति से ही मेरा उद्धार हुआ है। हे प्रभु, आप ही मेरा जीवन हैं। अगर आप सागर हैं तो मैं मछली हूँ। आपके बिना मैं एक पल भी नहीं जी सकता। रजा, शरण और प्रार्थना। प्रभु की प्राप्ति का साधन, प्रभु का प्रेम, उसकी भक्ति यानी नाम की साधना है। नाम की साधना में सफलता के लिए Sant Namdev जी ने जीव को तन मन से प्रभु की शरण लेने, उसकी रजा में राजी रहने तथा नम्रतापूर्वक उसकी दया के लिए प्रार्थना करते रहने का उपदेश दिया है। प्रभु की रजा। संत महात्मा समझाते हैं कि प्रभु का प्रेम उसकी रजा का प्रेम पैदा करता है। वह प्रभु सर्वशक्तिमान, सर्वज्ञाता, प्रेम रूप तथा दया रूप है। नामदेव जी ने दुनियावी मिसालों के ज़रिए रजा के सिद्धांत को समझाया है। पहली मिसाल पिता पुत्र की है। आत्मा पुत्र है, वह इसका पिता है। वह प्रेम रूप, दया रूप, सर्वज्ञ तथा सर्वशक्तिमान पिता कुछ भी ऐसा नहीं करता जिसमें पुत्र का हित निहित ना हो। वास्तव में पिता पुत्र का हित ही चाहता है। इसलिए जीवात्मा रूपी पुत्र का प्रभु रूपी पिता की रजा को प्रसन्नता पूर्वक स्वीकार कर लेना ही उसका सच्चा धर्म है। दूसरी मिसाल पति पत्नी की देते हुए नामदेव जी कहते हैं, मैं बौरी मेरा राम भतार, रच रच ताको करो सिंगार, भले निंदो भले निंदो भले निंदो लोग, तन मन राम प्यारे जोग। बाद विवाद का हो स्यों ना कीजै, रसना राम रसायन पीजै। अब जिय जान ऐसी बन आई, मिलो गोपाल निशान बजाई। उस्तत निंदा करै नर कोई, नामे श्रीरंग भेटल सोई। मैंने प्रभु रूपी पति के प्रेम में बावरी होकर उसको रिझाने के लिए भक्ति का श्रृंगार किया है।
लोग मुझ पर चाहे ताने कसें या मेरी निंदा करें, न मेरे कान यह निंदा सुनने की परवाह करते हैं, न मेरा मन निंदा सुनकर दुखी होता है, क्योंकि मैंने अपना तन मन अपने प्यारे प्रभु पर कुर्बान कर दिया है। मैं किसी से वाद विवाद में नहीं पड़ना चाहती। मेरी सिर्फ एक ही चाहत है कि मेरी रसना सदैव प्रभु प्रेम के अमृत में भीगी रहे। अब ऐसी हालत बन गई है कि मैं बेपरवाह होकर अपने प्रभु से मिल रही हूं। चाहे कोई मुझे भला कहे या बुरा, मुझ नामे को परमात्मा मिल गया है। नामदेव जी समझाना चाहते हैं कि सच्चा प्रभु भक्त सुख दुख, अमीरी गरीबी, मान अपमान, निंदा स्तुति को प्रभु की मौज समझकर प्रसन्नतापूर्वक स्वीकार कर लेता है। जिस हाल में भी प्रभु उसे रखता है वह उसी में राजी रहता है। तीसरी मिसाल स्वामी और दास की देते हुए आप कहते हैं, साहिब संकट वै सेवक भजै, चिरंकाल न जीवै दो कुल लजै। तेरी भक्ति न छोड़ूं भावै लोग हसै, चरण कमल मेरे हियरे बसैं। जैसे अपने धनै प्राणी मरन मांडै, तैसे संत जना राम नाम न छाड़ै। गंगा गया गोदावरी संसार के कामा, नारायण सुप्रसन्न होई ता सेवक नामा। प्रभु स्वामी है तथा भक्त दास है। दास का धर्म है कि वह स्वामी द्वारा दिए गए कष्ट से घबराकर स्वामी का घर छोड़कर भाग न जाए। अगर वह स्वामी से विमुख हो जाता है तो इससे उसके कुल लज्जित होते हैं और उसका जीवन मृत्यु से भी बदतर हो जाता है। आपका भाव है कि भले ही जीवन अनेक प्रकार के दुखों और कष्टों से भर जाए, तो भी मन को प्रभु भक्ति में विलीन रखने का प्रयत्न करना चाहिए। आप कहते हैं, हे प्रभु, चाहे लोग मुझ पर कितना ही हंस लें, मैं तेरी भक्ति कभी नहीं छोड़ूंगा। मेरे हृदय में तेरे चरण कमलों का प्रेम सदा बसा रहेगा। जिस प्रकार लोग अपने धन के लिए मरने मारने को तैयार हो जाते हैं, उसी प्रकार संतजन नाम यानी धन नहीं छोड़ते। उनके लिए प्रभु का नाम ही धन है। गंगा, गोदावरी, गया आदि धर्म स्थानों में जाना दुनियावी रीत है, लेकिन नामे के लिए प्रभु का प्रसन्न होकर उनका सेवक गिना जाना ही सब कुछ है।
नामदेव जी समझाना चाहते हैं कि दुख और सुख दोनों में समान रूप से प्रभु भक्ति में लगे रहना चाहिए। यदि हम दुखों से घबराकर या सुखों के वेग में बहकर प्रभु को भूल जाएँगे तो फिर उसे याद कब करेंगे? दुख सुख जीवन का अनिवार्य अंग है। मानव शरीर पूर्व जन्मों के पुण्य तथा पाप कर्मों का फल है। पुण्य कर्मों के कारण सुख मिलेंगे तो पाप कर्मों के कारण दुख भी भोगने पड़ेंगे। इसलिए इन दोनों को प्रभु का प्रसाद समझकर सदैव उसके प्रेम में मग्न रहना चाहिए। जियो राम राखै, त्यों रहिए रे भाई। कबहू खीर खाड घिउ ना भावै, कबहू घर घर टूक मगावै, कबहू कूरन चने बिनावै, ज्यू राम राखै, त्यों रहिए रे भाई। हरि की महिमा किछ कथन न जाई, कबहू तुरे तुरंग नचावै, कबहू पाई पनहियो न पावै, कबहू खाट सुपेदी सुवावै, कबहू भूमि प्यार न पावै। भनत Namdev इक नाम निस्तारै, जिह गुरु मिलै तिह पार उतारै। नामदेव जी कहते हैं कि प्रभु की मौज को समझ सकना असंभव है। कभी तो जीवन में ऐसे नाना प्रकार के पदार्थ खाने को मिलते हैं कि मन दूध, घी आदि मीठे पदार्थों से उकता जाता है। कभी ऐसा वक्त आ जाता है कि घर घर जाकर भीख मांगनी पड़ती है और कूड़े करकट के ढेर से अन्न के दाने चुगने पड़ते हैं। प्रभु जिस हाल में रखे उसी में राजी रहना चाहिए। प्रभु की महिमा का वर्णन कर पाना असंभव है। कभी व्यक्ति इतना समृद्ध हो जाता है कि वह जोर शोर से घुड़सवारी करता है, घोड़ों को नचाता फिरता है और कभी ऐसी अवस्था हो जाती है कि उसे पांव में पहनने के लिए जूता भी नसीब नहीं होता। कभी उसे आराम करने के लिए बढ़िया पलंग मिल जाता है और कभी सोने के लिए जमीन पर बिछाने को घास भी नहीं मिलती। नामदेव जी कहते हैं कि इन सब परिस्थितियों में प्रभु की रजा में राजी रहने का सामर्थ्य गुरु की बताई युक्ति के द्वारा नाम का अभ्यास करने से प्राप्त होता है। प्रभु का सच्चा भक्त सदैव अपने आप को प्रभु की इच्छा के अधीन रखता है। उसे प्रभु शक्ति तथा ज्ञान का ही नहीं, प्रेम तथा दया का सागर प्रतीत होता है। उसे पूर्ण विश्वास होता है कि प्रभु कभी भी कुछ ऐसा नहीं कर सकता जिसमें उसके भक्त का सच्चा हित निहित ना हो।
उसे पूर्ण भरोसा होता है कि यदि प्रभु सुख में उसका भला सोचता है तो उसे सुख देगा, यदि दुख में उसका भला सोचता है तो दुख देगा। दुख सुख अपने ही पूर्व जन्मों के कर्मों के कारण मिलते हैं और सच्चा प्रभु भक्त उन्हें अपने प्रियतम का प्रसाद समझकर खिले मन से प्रसन्नतापूर्वक स्वीकार कर लेता है। नामदेव जी कहते हैं, जो राज दे ता कवन बडाई, जो भीख मंगावै ता क्या घट जाई। तू हर भज मन मेरे पद निर्बान, बहुर न होई तेरा आवन जान। सब तै उपाई भरम भुलाई, जिस तू देवै तिसे बुझाई। सतगुर मिलै त सहसा जाई, किस हों पूजो दूजा नदर न आई। एकै पाथर कीजै भाओ, दूजे पाथर धरिए पाओ। जे ओ देव ता ओ भी देवा, कह Namdev हम हर की सेवा। परमात्मा का सच्चा भक्त सदैव उसकी रजा में राजी रहता है। वह स्तुति, निंदा, मान, अपमान आदि के द्वैत से ऊपर उठ जाता है। वह जीवन के हर प्रकार के उतार चढ़ाव में अडोल और शांत चित्त रहता है। नामदेव जी कहते हैं कि मैंने अपने आप को पूरी तरह से प्रभु चरणों में समर्पित कर दिया है। यदि मुझे राजपाट भी हासिल हो जाए तो इसमें मेरी क्या बड़ाई है, और यदि प्रभु मुझे भिखारी बना दे तो मेरा क्या घट जाएगा। अगर मुझे दुनिया के सब सुख आराम मिलते हैं तो भी मैं प्रभु भक्ति नहीं छोड़ूंगा, और अगर परमात्मा मुझे दर बदर का भिखारी बना दे तो भी मैं उसका दर नहीं छोड़ूंगा। हे मेरे मन, तू हर हाल में प्रभु भक्ति में लगा रहे ताकि तुझे पुनः इस आवागमन के चक्र में ना आना पड़े। हे मालिक, दुनिया के सब जीव तेरे ही पैदा किए हुए हैं और तूने ही उन्हें भ्रमों में डाला हुआ है। जिस पर तेरी कृपा हो जाती है वही तेरी रजा को समझ पाता है। तेरी दया से जिसका पूरे गुरु से मिलाप हो जाता है उसके सब भ्रम और संशय मिट जाते हैं। हे प्रभु, तेरे सिवाय मुझे कोई दूसरा पूजा के योग्य नजर नहीं आता। लोग एक पत्थर की तो पूजा करते हैं और दूसरे पर पांव रखते हैं। अगर एक पत्थर में प्रभु है तो दूसरे पत्थर में भी है।
मैं तो उस सर्वव्यापी परमपिता परमेश्वर का सेवक हूँ। परमेश्वर सर्वशक्तिमान है, वह अपनी मौज का मालिक है। उसने अपनी मौज में कुछ लोगों को सत्य मार्ग के ज्ञान का वरदान बख्श दिया है और कुछ लोगों को भ्रमों में भुला दिया है। जब पूरा सद्गुरु मिल जाता है तो सच्चा ज्ञान भी प्राप्त हो जाता है। नामदेव जी कहते हैं कि एक तरफ तो पत्थर को तराश कर उसकी देव मूर्ति को पूजा जाता है, उसी पत्थर को पैरों से ठेला जाता है। सोचो, क्या ऐसी भक्ति से परमात्मा की प्राप्ति हो सकती है? सच्चा प्रेमी अपने आप को प्रियतम की इच्छा के अनुसार ढालने का यत्न करता है, प्रियतम को अपनी इच्छा के अधीन करने का यत्न नहीं करता। परमात्मा के सच्चे भक्त परमात्मा की तरह पूर्ण सामर्थ्य रखते हुए भी रिद्धियों सिद्धियों में नहीं पड़ते। वे सदैव प्रभु के दास बने रहते हैं और विनम्र भाव से उसकी भक्ति करते हैं। प्रभु की इच्छा और रिद्धि सिद्धि। नामदेव जी इस बात पर भी प्रकाश डालते हैं कि प्रभु का सच्चा प्रेमी कभी भूल कर भी रिद्धि सिद्धि और करामात के प्रलोभन में नहीं पड़ता। वह अपनी इच्छा को प्रभु की इच्छा में पूर्णतः विलीन कर देता है और कभी भी उसकी इच्छा का उल्लंघन नहीं करता। आप कहते हैं, भेद षटचक्र कर ऊर्ध्वगमन, प्रकट होती वहां अनाहत धुन, सुनकर धुन शांत हुआ मन, यूं हुई साधना सफल। पार उसके मिलती रिद्धि सिद्धि, करती जो स्वप्न से विचलित। फंसे इसमें कई योगी जन, ऐसी साधना का क्या फल। योगी करते साधना पाकर कष्ट, जिससे होता शरीर जर्जर। प्राप्त कर सिद्धि मार्ग में आते विघ्न, खो देते आत्मिक धन। बेधती न कभी वायु की गठर, न समझे ये मंद अकल। कहे नामा छोड़ प्रेम भक्ति, मूर्ख जन करते दूजी युक्ति। रिद्धि सिद्धि आदि शक्तियों के उपयोग का निषेध करते हुए आप कहते हैं कि शरीर में आंखों से नीचे छह चक्र हैं, जिनमें अलग-अलग शक्तियों का वास है। इन छह चक्रों को बेध कर ऊपर जाने से अनहद ध्वनि प्रकट होती है।
उस ध्वनि को सुनने से मन मग्न हो जाता है और वश में आ जाता है। इस योग साधना के दौरान कई प्रकार की सिद्धियाँ आदि प्राप्त हो जाती हैं, जो अभ्यासी को पथ से विचलित करने का प्रयत्न करती हैं। इन सिद्धियों के उपयोग से आध्यात्मिक उन्नति में बाधा पड़ती है। जिन्हें सच्चा गुरु या मार्गदर्शक नहीं मिलता, वे लोग अक्सर इन रिद्धियों सिद्धियों के माया जाल में फंस जाते हैं। योगी अनेक कष्ट झेलकर योग साधना करते हैं, जिससे उनका शरीर भी जर्जर हो जाता है। घोर तपस्या तथा अनेक कष्ट सहने के बाद प्राप्त की गई शक्ति को केवल आध्यात्मिक उन्नति के लिए प्रयोग में लाना चाहिए। इसे करामात में नष्ट नहीं कर लेना चाहिए। वायु की गठरी नहीं बांधी जा सकती। इसी तरह रिद्धियों सिद्धियों द्वारा प्रभु से मिलाप नहीं किया जा सकता। नामदेव जी उन लोगों को महामूर्ख बताते हैं जो प्रभु भक्ति का सुगम, आनंददायक तथा लाभप्रद मार्ग छोड़कर अन्य अनेक साधनों में उलझकर मानव जन्म का अमूल्य अवसर व्यर्थ गवा देते हैं। पूर्ण संत महात्मा ही जीवों को समझाने का यत्न करते हैं कि आध्यात्मिक उन्नति के लिए कुल मालिक की रजा में राजी रहना आवश्यक है। करामात करके दिखाने वाला व्यक्ति यह सिद्ध करने का यत्न करता है कि जो प्रभु ने नहीं किया, उसे वह करके दिखा सकता है। संसार में कुछ भी मुफ़्त नहीं मिलता। करामात दिखाने वाला जो कुछ करता है, अपनी साधना द्वारा अर्जित की गई शक्ति को खर्च करके करता है। एक तरह से वह प्रभु की रजा में राजी रहने की बजाय प्रभु को अपने मन की इच्छा के अधीन करने का यत्न करता है, जिसके लिए उसे भारी कीमत चुकानी पड़ती है। अठ सिद्धि नवनिधि करत निहोरो, राम सो धन ताको कहा अब थोरो। अठ सिद्धि नवनिधि करत निहोरो, हरिन कसिब बद कर अधपति देई, इंद्र को विभो प्रहलाद न लेई। देव दानव जाही संपदा कर मानै, गोविंद सेवग ताही आपदा कर जानै। अर्थ धर्म काम की कहा मोख मांगै, दास Namdev प्रेम भक्ति अंतर जो जागै।
नामदेव जी कहते हैं कि प्रभु को पाकर जीव इतना समृद्ध हो जाता है कि वह आठ सिद्धियों और नौ निधियों जो उसके आगे हाथ जोड़े खड़ी रहती हैं की ओर देखता तक नहीं। नाम मार्ग का साधक तथा सच्चा प्रभु भक्त कभी भी रिद्धियों सिद्धियों के चक्कर में पड़कर अपनी साधना को नष्ट नहीं करता। हम सब जानते हैं कि हिरण्यकश्यप अपने बेटे प्रहलाद को राजपाट और हर प्रकार के वैभव देना चाहता था, पर प्रहलाद ने प्रभु भक्ति को ही अपनाया। उसने इंद्र के वैभव को भी ठुकरा दिया। जिस वैभव को पाने के लिए देवता और दानव दोनों प्रयत्नशील रहते हैं, प्रभु के सच्चे भक्त उसे बंधन समझते हैं। वे धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की इच्छा नहीं रखते। वे तो केवल प्रभु की भक्ति में ही मग्न रहना चाहते हैं। पलटू साहिब की वाणी है, संत न चाहे मुक्ति को नहीं पदार्थ चार, नहीं पदार्थ चार, मुक्ति संतन की चेरी। रिद्धि सिद्धि पर थुकै स्वर्ग की आस न हेरी। तीरथ करही न बर्त, नहीं कुछ मन में इच्छा। पुण्य तेज प्रताप संत को लगे अनिच्छा। ना चाहे बैकुंठ ना आवा गवन निवारा। सात स्वर्ग अपवर्ग तुच्छ समता ही बिचारा। पलटू चाहे हरि भक्ति ऐसा मता हमार। संत न चाहे मुक्ति को नहीं पदार्थ चार। आप कहते हैं कि प्रभु के सच्चे भक्त चार पदार्थ, मुक्ति, रिद्धि सिद्धि, स्वर्ग बैकुंठ आदि किसी चीज की इच्छा नहीं रखते। वे सदैव प्रभु के प्रेम तथा प्रभु की भक्ति में मग्न रहना चाहते हैं। समर्पण और प्रार्थना। प्रभु के प्रेम तथा प्रभु की भक्ति का मूल आधार यह दृढ़ विश्वास है कि जीवात्मा की अंतिम भलाई अपने आप को पूरी तरह प्रभु को समर्पित कर देने में है। पूरी तरह से बिना शर्त अपने आप को उस दयालु प्रभु को समर्पित कर देने से उसे न स्वार्थ की चिंता रहती है, न परमार्थ की। इसलिए Sant Namdev जी उपदेश देते हैं कि तुम पूरी तरह उस समर्थ पुरुष की शरण में आ जाओ और उससे दया की भीख मांगो। तुम प्रभु से संसार की किसी वस्तु की प्राप्ति के लिए प्रार्थना करने की भूल ना करो। प्रभु से प्रभु को मांगो, प्रभु से उसका प्रेम मांगो, प्रभु से उसकी दया मांगो। प्रभु के बिना और कुछ भी मांगना प्रभु के ज्ञान, उसके प्रेम तथा उसकी दया पर संदेह करना है।
जो व्यक्ति प्रभु के सामने किसी सांसारिक वस्तु के लिए प्रार्थना करता है, वह एक तरह से प्रभु को यह बताना चाहता है कि उसे प्रभु से अधिक ज्ञान है और प्रभु को उसकी भलाई के बारे में कुछ पता नहीं है। Sant Namdev जी एक असहाय बालक की तरह अपने प्रभु पिता से विनती करते हैं। लोभ लहर अत नीझर बाजै, काया डूबै केसवा। संसार समुंदे तार गोबिंदे, तार लै बाप बीठुला। अनल बेड़ा हों खेव न साकों, तेरा पार न पाया बीठुला। हो हो दयाल सतगुर मेल तू मोको, पार उतारे केसवा। नामा कहे हौं तर भी न जानो, मोको बाह दे बाह दे बीठुला। हे बीठुला, हे मेरे परमपिता, उफनती हुई लोभ की लहरों में मैं गोते खा रहा हूँ। मैं अपने बलबूते से कभी भी इस भयानक समुद्र को पार नहीं कर सकता। आप दयालु हैं, आप कृपा करके जैसे भी हो मुझे इस भयानक समुद्र से पार कर दें। मेरे जीवन की नैया तूफानी भवसागर में हिचकोले खा रही है, मैं इसे खेने में असमर्थ हूँ। आप ही मेरा बेड़ा पार करें। मुझे तो दूसरा छोर ही जहाँ तू खड़ा है दिखाई नहीं देता। हे कृपा निधान, मेरा मिलाप सद्गुरु रूपी नाविक से करवा दे, जो मुझे अपनी दया द्वारा भवसागर से पार ले जाए। हे मेरे दयालु पिता, मैं तैरना भी नहीं जानता, आप मुझे अपनी बाहां पकड़ाकर पार कर दें। Sant Namdev जी सदगुरु की शरण के लिए प्रार्थना करते हैं, क्योंकि सदगुरु निराकार प्रभु का साकार रूप हैं। वास्तव में सदगुरु की शरण ही प्रभु की शरण है और सदगुरु की शरण का अर्थ मन मर्जी के यत्नों को त्याग कर सदगुरु के उपदेशानुसार प्रभु भक्ति तथा नाम की कमाई में लग जाना है। शरण बातों का मजमून नहीं है, यह प्रभु की रजा में राजी रहते हुए तन मन से प्रभु भक्ति अथवा नाम की कमाई करने पर आधारित है। नामदेव जी की वाणी है, माधो कैसे कीजै जोग, करत जोग बहुत कठिनाई, तज न सको या भोग। नहीं मेरे रहणी नहीं मेरे करणी, बंध्यो पंच बस पोख। नहीं मेरे ज्ञान नहीं मेरे ध्याना, व्यापे हर खर सोक। मैं अनाथ सुकृत हीनो, तुम थै परयो वियोग। भणत Namdev हरि सरणी राख्यो, नहीं तो हसी हैं लोग।
हे प्रभु, मैं असमंजस में हूँ कि आपसे मेरा मिलाप कैसे हो पाएगा। मुझ निर्बल का मन बुरी तरह भोगों में लिप्त है, जिस कारण मेरे लिए योग की साधना कर पाना सर्वथा असंभव है। न मेरी रहनी योग साधना के अनुकूल है और ना ही करनी, बल्कि काम, क्रोध आदि पाँचों विकारों ने मुझे बुरी तरह जकड़ा हुआ है। हे प्रभु, मेरी बुद्धि भ्रमित है, ना मुझमें विवेक है, ना ही ध्यान कर सकने की क्षमता है, इसलिए मेरा हृदय शोकाकुल है। मैं अनाथ हूँ, आपके बिना मेरा और कोई सहारा नहीं। मैं अवगुणों से भरा हुआ हूँ, मैंने कोई भी शुभ कर्म नहीं किया है। मैं आपके वियोग की पीड़ा से व्याकुल हूँ। हे प्रभु, शरणागत की लाज रख लें, नहीं तो लोग आपके भक्त की हँसी उड़ाएँगे। इसी भाव को आप अपनी वाणी में इस तरह व्यक्त करते हैं। संसार समंदे तार गोबिंदे, हूँ तिरही ना जानू बाप जी। लोभ लहर अत नीझर बरखै, काया बूढ़े केसवा। अनल बेड़ा खेई न जानू, पार दे पार दे बीठला। नामा कहे मैं सेवग तेरा, बाह दे बाह दे बाबुला। हे विट्ठल, तू मुझे संसार सागर से पार लगा, मुझे तो तैरना भी नहीं आता। मेरी जीवन रूपी नौका लोभ की तूफानी लहरों के कारण डावाडोल हो रही है। मैं इसे खेने में असमर्थ हूं, तू ही मेरा बेड़ा पार कर दे। हे मेरे बाबुला, मैं तेरा सेवक हूं, तू मुझे अपनी बाह का सहारा देकर पार लगा दे। वियोग में तड़प रही असहाय अबला की ओर से प्रार्थना करते हुए आप कहते हैं, माधव भीतर मारो हेली, अबला का बल कहा गुसाई, पर थक जाए न पेली। ये अनेक मैं एक गुसाई, कहो कहाँ बस मेरा। खेत की पहुँच कहाँ नू राखो, खसमन करे ही फेरा। तुमसे वेद न औखद औरे, मंत्र और नहीं जाना। ब्याद असाद अगाध दयानिधि, पच पच गए समाना। जिनकू तुम हरिकारी किन्हीं, बिथा और नहीं व्यापी। Namdev कहे नहीं बस मेरा, कृपा करो दुख कापी।
हे दीनानाथ, मैं आपके वियोग में तड़प रही असहाय अबला हूँ। मैं आपको देख नहीं सकती, परंतु आप मुझे देख रहे हैं। मैं स्वयं आपके पास नहीं पहुँच सकती, इसलिए आप ही कृपा पूर्वक स्वयं मुझे आवाज देकर अपने पास बुला लें या मेरे पास आकर मेरी बाह पकड़ लें। हे प्रभु, मुझ अकेली अबला को अनेक दुश्मनों ने घेर रखा है। मैं स्वयं कदापि इनसे अपना बचाव नहीं कर सकती। खेती की रक्षा करना किसान का तथा स्त्री की रक्षा करना पति का कर्तव्य है। मुझ जीवात्मा की रक्षा करना आपका धर्म है। हे प्रभु, मैं अनेक रोगों से पीड़ित हूँ। आप वह वैद्य हैं जिसके पास हर रोग का उपचार है। हे प्रभु, अपने बल और बुद्धि द्वारा अपना उपचार तथा बचाव करने का प्रयत्न करने वाले अनगिनत लोग भवसागर में डूब चुके हैं, परंतु जिन पर आपकी दया दृष्टि पड़ गई, वे हर प्रकार के रोगों से सदा के लिए मुक्त हो गए। हे प्रभु, मैं बिल्कुल विवश हूँ, मेरा कोई जोर नहीं चलता। आप कृपा पूर्वक मुझे शत्रुओं से बचा लें तथा असाध्य रोगों से मुक्त कर दें। निर्बल जीव की करुणामय स्थिति का वर्णन करते हुए नामदेव जी कहते हैं, बंदे की बंदी छोड़ बनवारी, असरन सरन राम कहे बिन आई परे जमधारी। केई बांधे जोग जप कर, केई तीरथ दाना, केई बांधे नेमा बरता, तेरे हाथ नाथ भगवाना। रामदेव तेरी दासी माया, नाटी कपट कीना, थावर जंगम जीत लिया है, आपा पर नहीं चीना। नामदेव भणे मैं तुम थे छूटूं, जो तुम छुड़ावो गोपाल जी। तुम बिन मेरे गाहक नाही, दीना नाथ दयाल जी। हे प्रभु, समस्त सृष्टि आपकी इच्छा का प्रसार है। मैं भी आपकी इच्छा से ही सृष्टि से बंधा हुआ हूँ। मैं स्वयं इस बंधन से मुक्त नहीं हो सकता। मैं आपकी शरण में आ गया हूँ। आपकी शरण को छोड़कर कोई दूसरा सहारा लेने वाले कभी भी यमदूतों की मार से नहीं बच सकते। नामदेव जी सावधान करते हैं कि मन माया तथा आवागमन के जाल से बंधे लोग इससे मुक्ति प्राप्त करने के लिए जप तप, तीर्थ व्रत, दान पुण्य आदि अनेक प्रकार के कर्म कांडों का सहारा लेते हैं, जबकि बंधन मुक्ति का वास्तविक साधन प्रभु अथवा सदगुरु की शरण है।
आप कहते हैं, हे प्रभु, आपके इच्छा अनुसार कार्यशील माया ने संसार के सब प्राणियों को बुरी तरह से अपने जाल में फंसा रखा है। माया से प्रभावित लोग भक्ति के मन चाहे अनेक साधनों का सहारा लेते हैं। वे नाम की कमाई द्वारा मन को इंद्रियों से और आत्मा को मन से अलग करके अपने आत्मिक स्वरूप को पहचानने की ओर ध्यान नहीं देते। फलस्वरूप वे सदैव मोह माया तथा आवागमन के चक्र में बंधे रहते हैं। हे दीनानाथ, मोह माया के जाल से मुक्ति प्राप्त कर सकना मेरे वश की बात नहीं है। आपने ही मुझे इस बंधन में डाला है और आप ही मुझे इससे मुक्त कर सकते हैं। इसलिए मैं दूसरे सब सहारे त्याग कर आपकी शरण में आ गया हूँ। नामदेव जी निर्मल परमार्थ के इस सरल परंतु महत्वपूर्ण सिद्धांत पर प्रकाश डाल रहे हैं कि सर्वशक्तिमान प्रभु की इच्छा द्वारा रचना से बंधा जीव केवल उसकी इच्छा अथवा दया से ही इससे मुक्त हो सकता है। इसलिए जीवात्मा को दूसरे सब यत्न छोड़कर प्रभु अथवा सद्गुरु की शरण प्राप्त करके उसके सम्मुख मुक्ति के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। नामदेव जी की वाणी है, मैया तू मेरी, मैं बालक तेरा। हे प्रभु, हो प्रेम मगन, मुझको प्रेम पय पिला। गैया माँ मेरी, मैं बछड़ा तेरा। हे प्रभु, प्रेम पय से अपने ना दूर करा। मृगी माँ तू मेरी, मैं शावक तेरा। हे प्रभु, भव बंधन से मुझको ले छुड़ा। पांखी माता तू मेरी, मैं अंडज तेरा। हे प्रभु, मेरे लिए प्रेम का दाना ला। कछुई अपलक हो, ज्यों सेती अंडों को। हे प्रभु, मुझ पर भी कर ऐसी कृपा। रक्षक मार्गदर्शक मेरा तू, कहता है नामा हे प्रभु। प्रेम भक्ति है तुझको प्यारी, संभाल मुझे जान कर शिशु। नामदेव जी परमेश्वर के आगे भक्ति भाव से प्रार्थना करते हैं कि हे प्रभु, तू मेरी माँ है और मैं तेरा नन्हा सा बालक हूँ। मुझे अपने प्रेम का दूध पिला। तू मेरी गाय है और मैं तेरा बछड़ा हूँ। मुझे अपने प्रेम के दूध से वंचित मत कर। हे प्रभु, तू मेरी हिरनी माँ है और मैं तेरा शावक हूँ। तू मेरी बेड़ी तोड़ दे। हे प्रभु, तू मेरी पक्षी माँ है और मैं तेरा नन्हा सा पंछी बच्चा हूँ। तू मुझे मेरा चोगा दे।
कछुई पानी में रहती है, परंतु उसकी दृष्टि हरदम बाहर सूखी जगह में छिपे अंडों पर रहती है। वह अपने ध्यान से ही उन्हें सेती और पालती है। हे प्रभु, वैसी ही दया दृष्टि मुझ पर बनाए रख। नामदेव जी कहते हैं कि हे प्रभु, तू ही मेरा मार्गदर्शक और रक्षक है। तुझे प्रेम भक्ति प्यारी है। तू मुझ निर्बल बालक की संभाल कर। नामदेव जी की वाणी है, मूक हो कि विक्षिप्त बालक, करता पिता उसके भले की चिंता। कर रहमत मुझ पर, मेरा भी पोषण कर मेरे परम पिता। अंतर में दे मुझे कोई निशानी, हृदय आत्मा में रखूँगा नाम संभाल। चरणों में तेरे अर्पित मेरा चितवित। कहें Namdev, अगर कहलाया मैं अभागा, होगा कौन लज्जित। बालक, पागल, गूँगा या रोगी हो तो भी पिता उसकी भलाई चाहता है। वह प्रेम से उसका पालन तथा रक्षा करता है। नामदेव जी प्रार्थना करते हैं कि हे प्रभु, मैं भी आपका असहाय पागल, गूँगा और रोगी बालक हूँ। आप मेरी रक्षा तथा संभाल करें। मैं आपके नाम को लाज नहीं लगने दूँगा। मैं कोई भी ऐसा काम नहीं करूँगा जिससे आप पर उंगली उठे। मेरा तन, मन, धन आपके चरणों में अर्पित है। मैं बाकी सब सहारे छोड़कर तन मन से आपकी शरण में आ गया हूँ। शरण में आए हुए की लाज रखना आपका स्वभाव है। यदि आप मेरी लाज नहीं रखेंगे तो दोष आपको ही दिया जाएगा। नामदेव जी की वाणी है, चाहे गिरे आकाश सिर पर, प्रभु मैं न छोड़ूं तेरे चरण। मीठे हैं तेरे चरण, सदा ही मीठे हैं तेरे चरण। पर्वत की तरह है जो हठी, उसे समझाने का बेकार है यत्न। कहे Namdev, कैसे मैं करूँ तेरा वर्णन, है शब्द असमर्थ, करूँ कुछ और जतन। नामदेव जी कहते हैं कि हे प्रभु, चाहे आकाश फटकर मेरे सिर पर आ गिरे, भले ही मेरे ऊपर आपदाओं के पर्वत टूट पड़े, मैं आपके चरणों को नहीं छोड़ूँगा। आपके चरण मीठे, प्यारे और सुखदाई हैं। मैं किसी हालत में भी आपकी शरण नहीं छोड़ूँगा। आप विनती करते हैं कि हे प्रभु, आप पर्वत की तरह कठोर ना बने, बल्कि मेरे अवगुणों को क्षमा कर दें। मुझमें आपकी महानता का गुणगान कर सकने की क्षमता नहीं है।
यदि कोई दूसरा आपकी महिमा बयान कर सकता है तो मुझे भी यह युक्ति समझा दें। आप समझाना चाहते हैं कि निर्बल जीव का अपने प्रयत्न द्वारा उस सर्वशक्तिमान तथा सर्वज्ञ प्रभु को समझ सकना असंभव है। जीवात्मा केवल प्रभु की शरण द्वारा ही भवसागर से पार जा सकती है। मैं अंधुले की टेक, मैं अंधुले की टेक, तेरा नाम खुंदकारा। मैं गरीब, मैं मस्कीन, तेरा नाम है आधारा। करीमा, रहीमा, अल्लाह तू गनी, हाजरा हजूर दर पेश तू मनी। दरियाओ तू, दिहंद तू, बिसियार तू धनी। देह लेह एक तू, दीगर को नहीं। तू दाना तू बीना, मैं विचार किया करी। नामे च स्वामी बख्संद तू हरि। नामदेव जी कहते हैं कि हे दयाल प्रभु, जैसे अंधे को लाठी का सहारा होता है, वैसे ही तेरा नाम मुझ गरीब और अनाथ का सहारा है। हे प्रभु, तू दया का भंडार है, तू बख्शनहार है, तू मुझे सर्वत्र व्यापक दिखाई देता है। तू समुद्र से भी अधिक विशाल है और तेरे भंडार अनगिनत रहमतों से भरे हुए हैं। तू सच्चा दाता है, देने वाला भी तू ही है और लेने वाला भी तू ही है। तेरे बिना कोई दूसरा नहीं है। तू सर्वज्ञाता है और तेरा ज्ञान तथा विवेक अकथनीय है। तेरे गुणों का बखान कर पाना असंभव है। मैं तो केवल इतना ही कह सकता हूं कि तू मुझ जैसे पापियों के अनंत पापों और अवगुणों को देखते हुए भी उनको बख्श देता है। दीन जान बिनती मान, मेरी कौन गति गुसाई, तुम जनत भरन देवा। जन्महीन कर्म छीन, भूल गयो सेवा। बड़ो पतित पतितन मैं, गज गनिका गामी, और पतित जगत प्रकट, तिन हूँ मैं नामी। तुम दयाल मैं गरीब, टेर कहो रामा। दीन जान बिनती मान, गावे दास नामा। नामदेव जी विनम्र भाव से कहते हैं, हे जगत के प्रतिपालक, आप मेरी दशा जानते हैं कि मैं जन्म और कर्म से नीच और तुच्छ हूं। मैं आपकी सेवा तथा भक्ति करना भी नहीं जानता।
संसार में हुए गज जैसे असहाय और गणिका जैसे बड़े बड़े पापियों में मेरा नाम सबसे ऊपर है। मैं गरीब और दीन हूँ और आप दीन दयाल हैं। मुझ गरीब की विनती मानकर मुझ पर कृपा कीजिए और अपने चरणों का दास बना लीजिए। संत तुकाराम जी का कथन है, धर विश्वास हुआ निश्चिंत, रखा हृदय तेरे चरणों पर, करूँगा पालन तेरे वचन, अब डुबो चाहे तार। नहीं जानता लाया क्यों सतमार्ग पर, जो दे सहर्ष स्वीकार। करूँ न कोई मांग, बता करूँ तेरी सेवा किस प्रकार। तुका कहे, करूँ कुछ कि देखूँ तेरी लीला अपरंपार। मैंने अपने मन को तेरे चरणों में रख दिया है और तेरा आसरा लेकर मैं निश्चिंत हो गया हूँ। मैंने तेरे वचनों का पालन करने का दृढ़ निश्चय कर लिया है। अब तू चाहे मुझे उबार ले, चाहे डुबा दे। मैं नहीं जानता कि तू मुझे सत्य के मार्ग पर क्यों ले आया है, परंतु हे प्रभु, सुख या दुख जो भी तू मुझे देगा उसे मैं सहर्ष स्वीकार कर लूँगा। इतनी कृपा कर कि अब मेरी कोई भी मांग ना रहे। मुझे केवल यह बता दे कि मैं तेरी सेवा कैसे करूँ। हे प्रभु, तू ही बता कि मैं कुछ करूँ या केवल मौन रहकर तेरी लीला देखता रहूँ। एक दृष्टांत। एक भोला भाला निर्धन ग्रामीण एक राजा का दास बन गया। राजा का उसके साथ संक्षिप्त वार्तालाप इस प्रकार है। राजा, भले मानस, तेरा नाम क्या है? दास, मेरा कोई नाम नहीं है। जिस नाम से आप मुझे पुकारेंगे वही मेरा नाम हो जाएगा। राजा, तुम खाते क्या हो? दास, जो आप मुझे खाने के लिए देंगे मैं वही खा लूँगा। राजा, तू कपड़े कैसे पहनेगा? दास, जैसे आप पहनने के लिए दे देंगे। राजा, तू काम क्या करेगा? दास, जो आप करने के लिए कहेंगे। राजा, तू चाहता क्या है? दास, मेरे मालिक, दास की कोई इच्छा नहीं होती। जो आपकी इच्छा है वही मेरी इच्छा है। राजा इस बात से बहुत प्रसन्न हुआ। उसने हुक्म दिया कि तू सदैव मेरे साथ रहेगा।
दास की आँखों में से आँसू बहने लगे और उसने खुशी के साथ सिर झुका दिया। राजा ने उसका परिवार भी अपने महल में बुलवा लिया और दास तथा उसके परिवार की सारी जिम्मेदारियाँ अपने ऊपर ले ली। Sant Namdev जी उपदेश देते हैं कि जो पूरी तरह प्रभु का हो गया, प्रभु पूरी तरह उसका हो गया। गुरु अर्जन देव जी का कथन है, पिता कृपाल आज्ञा एह दीनी, बारक मुख मांगै सो देना, नानक बारक दरस प्रभ चाहै, मोहे हृदय बसे नित चरना। उस कृपालु पिता ने आज्ञा दी कि जीवात्मा रूपी बालक जो भी इच्छा करे उसकी इच्छा पूरी की जाए। पिता के प्रेम का रूप बन चुकी जीवात्मा ने प्रार्थना की कि मेरी केवल यह इच्छा है कि मुझे सदैव आपके चरण कमलों का आश्रय प्राप्त रहे और मुझे सदैव आपके दर्शन होते रहें। जिसने प्रभु से संसार मांगा, वह सदैव संसार से बंधा रहा। जिसने प्रभु से प्रभु को मांगा, उसने प्रभु को पा लिया। सार। हम अनेक संतों महात्माओं के जीवन और वाणी को ध्यान से पढ़ते हैं, ताकि हमें भी अपने जीवन को उचित दिशा में ढालने की प्रेरणा मिले। Sant Namdev जी के जीवन से यह प्रेरणा मिलती है कि साधारण जाति में जन्म लेने के बावजूद भी इंसान प्रभु भक्ति द्वारा प्रभु से मिलाप कर सकता है। यदि हम अलग-अलग वक्त में हुए महात्माओं के जीवन पर दृष्टि डालकर देखें तो यह बात स्पष्ट रूप से सामने आती है कि वे बिल्कुल साधारण इंसान थे और उनको अपना जीवन कठोर, संकटयुक्त तथा परस्पर विरोधी हालातों में गुजारना पड़ा। फिर भी वे प्रभु भक्ति द्वारा प्रभु से मिलाप करने में कामयाब हो गए। वह दयालु पिता संतों महात्माओं के उदाहरण द्वारा हमारे अंदर यह विश्वास पैदा करना चाहता है कि हमारे हालात जैसे भी हों, हम प्रभु की भक्ति द्वारा प्रभु से मिलाप कर सकते हैं। उस परमेश्वर द्वारा हमें मनुष्य जन्म का वरदान दिया जाना ही इस बात का सबसे बड़ा आश्वासन है कि हमारे अंदर उससे मिलाप करने का सामर्थ्य है। संत महात्मा भी जीवों को अपनी शरण में लेते समय उनके देश, धर्म, जाति, अमीर गरीब, औरत मर्द, अनपढ़ विद्वान, ऊंच नीच, अच्छा बुरा होने की तरफ ध्यान नहीं देते। वे इस भरोसे से जीवों को नाम की अंतर्मुख साधना की युक्ति सिखाते हैं कि हर व्यक्ति हर प्रकार की कठिनाइयों के बावजूद अपनी लिव अंतर में प्रभु के नाम से जोड़कर प्रभु से मिलाप कर सकता है। Sant Namdev जी गृहस्थ महात्मा थे।
आपने घर गृहस्थी के सब कर्तव्य निभाते हुए प्रभु से मिलाप किया। आपके जीवन से प्रेरणा मिलती है कि त्याग का संबंध मन से है, शरीर से नहीं। प्रभु प्राप्ति का संबंध घर गृहस्थी के त्याग से नहीं, अपनी वृत्ति को स्वार्थी की बजाय परमार्थी बनाने से है। प्रभु की इच्छा या रजा में प्रसन्न रहना ही प्रभु के प्रति सच्चा विश्वास प्रकट करना है। संत महात्मा प्रभु को शक्ति रूप, ज्ञान रूप तथा प्रेम रूप मानते हैं। ऐसे गुणों से संपन्न वह परमपिता कुछ भी ऐसा नहीं कर सकता जिसमें उसके पुत्र आत्मा का वास्तविक भला ना हो। Sant Namdev जी ने अपने जीवन में प्रभु की इच्छा को सर्वोत्तम मानने का व्यक्तिगत उदाहरण हमारे सामने रखा है। किसी का दुख सुनना, उसको समझना, उसमें शामिल होना और उसे दूर करना दया है। किसी के अवगुणों की ओर ध्यान दिए बिना उस पर दया करना पूर्ण संतों का श्रेष्ठ गुण है। दया और क्षमा एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। उस वक्त के बादशाह ने Sant Namdev जी की जान लेने की कोशिश की, परंतु आपने उसको दुर्वचन तक नहीं कहे। बादशाह के दुर्व्यवहार का आपके मन पर रत्ती भर प्रभाव ना पड़ा। आपने उसे इस तरह माफ कर दिया मानो कुछ हुआ ही ना हो। दया, क्षमा, प्रभु भक्ति, हर प्राणी में प्रभु को समाया हुआ देखना, प्रभु की रजा में राजी रहते हुए पल पल उसके ध्यान में मग्न रहना Sant Namdev जी के जीवन का सार है। Sant Namdev जी की वाणी से प्रेरणा मिलती है कि मनुष्य जन्म का अमूल्य वरदान प्रभु अपने साथ मिलाप के लिए प्रदान करता है। वह पिता परमेश्वर अंदर है और उससे मिलने का साधन उसका नाम भी हर जीव के अंदर ही है। सदगुरु की संगति तथा उपदेश द्वारा ध्यान को अंतर में प्रभु के नाम में लीन करके जीवात्मा सहज ही उससे मिलाप कर सकती है। यह संसार कर्म भूमि है। समस्त सृष्टि कर्म प्रतिकर्म अथवा कर्म तथा फल के अटल नियम के अनुसार चल रही है। वर्तमान जन्म में ऐसे कर्मों से बचना चाहिए जो आगे के लिए गले का फंदा बन सकते हों और पूर्व जन्मों के कर्मों का साधु संगति तथा नाम की कमाई द्वारा नाश करने का यत्न करना चाहिए, ताकि कर्म और फल तथा आवागमन के चक्र को तोड़कर सदा के लिए प्रभु में समा जाएँ।
Sant Namdev जी उपदेश देते हैं कि जीवन क्षण भंगुर है, जीवन पल पल घटता जा रहा है, मौत मुंह फाड़े तेजी से हमारी ओर दौड़ी चली आ रही है। कुछ मालूम नहीं कि काल कब दबोच ले, इसलिए विलंब किए बिना आज और अभी प्रभु भक्ति द्वारा प्रभु से मिलाप करने के लिए भरसक प्रयास करना चाहिए।